तो ये कहनी शुरू होती है मिया नाम के एक लड़की से जो किसे से बच कर जंगल में भाग रही थी और काफी दिर तक भागने के बाद भी उसे सलक नहीं मिल रही थी तभी मिया के सामने एक बड़ा सादी में आता है जिसका नम ब्राइन था और मिया के सर को अपने हाथों से करश करके उसे जान से मा डालता है और जिस तरीके से उसने मिया के सर को करश किया था उससे हम जान पाते है कि वो आदमी बहुते ज्यादा तकतवर है फिर इसके बाद में ब्राइण मिया की बॉड़ी को जंगल में बने एक घर में लेकर जाता है जहां पर वो अपने भाई क्लाइड के साथ में रहता था क्लाइड उस समय मिया को टौर्चर की लिए कुछ वीडियो को देखकर मस्टर्बेट कर रहा था और ब्राइण के आने के बार में जोश की बेंद सारा और सारा का बॉइफेंड कोल कोल का एक फ्रेंड बिता जिसका नाम था मैक्स और ये चारो एश नाम के एक लड़की को किड्नैप करके कही पर ले जा रहे थे वे लोग जहाँ पर जा रहे थे वहाँ का एड्रेस सिर्फ कोल को पता था एश का पिता बहुती अमीर था तो इसलिए उनका प्लान था कि एश के बदले वे लोग उसके पिता से दस मिलियन डॉलर की मांग करेंगे मेक्स और कोल को जोश पसंद नहीं था उन्हें ऐसा लगता था कि जोश एक बच्चा है और वही उनके प्लान को खराब कर सकता है और सिर्सारा की वज़े से ही उन दोनों ने जोश को उनके प्लान में इन्वोल किया था अब रास्ते में वें सभी एक गेस स्टेशन में रुकते हैं और जोश उस गेस स्टेशन पर बातरूम जाने के लिए अंदर जाता है जोश गेस स्टेशन के बेक डोर से भागने की सोचता है लेकिन वो अपनी सिस्टर को अकले नहीं चुनना चाता था तो इसलिए वो वहाँ से नहीं भागता है गेस स्टेशन में भी कई लोग ऐसे थे जो कि एश चे किड़ने पूने की बाते कर रहे थे वहीं पर मार के नाम के एक प्लिस आफिसर को देखते है जो कि बिलकुल नॉर्मल तरीके से सारा और जोश से बाते करता है इस बात को लेकर कॉल और मैक्स को बहुत ही गुसा आता है चुकि अगर गलती से उनके उपर पुलिस को शक हुआ तो बुरी तरीके से फज़ जाएंगे फिर रास्ते में सभी के बीच में किसी बात को लेकर आरग्युमेंट होता है और इसी चकर में उनकी कार सड़क के बीच में खड़ा हुए एक डियर से टकरा जाती है सारा जोश और मैक्स को इस एकसिटेंट से कुछ में नहीं होता है लेकिन इस एकसिटेंट में वो डियर कार के फ्रेंट गलास को तोड़कर कार के अंदर आ गया था और डियर का एक सिंग कोल के पेट में घुज गया था इस वज़े से कोल को बहुते दर्द हो रहा था साथी उसका बहुते ब्लड लॉस हो रहा था अचानक से उस डियर जाग जाता है उस दर्द के मारे छट पटाने लगता है जिससे कि कोल को और भी जादा दर्द हो रहा था तो इसलिए वो इस डियर को गोली मार कर उससे पुरी तरीके से खतम कर देते है अब तीनों मिलकर बहुत कोशिश करते हैं कोल की बोडी से उस डियर के सिंग को निकालने के लिए लेकिन सिंग उसकी बोड़ी से नहीं निकलता है उपर से कोल को और भी ज़्यादा तकलीफ है हो रही थी सबी लोग समझ चुके थे कि अब को जिन्दा नहीं बचेगा तो इसलिए मैक्स कोल से वो एड्रस पूछता है जहां पर वे लोग जाने वाले थे लेकिन कोल मैक्स को वो एड्रस नहीं बताता है तो इसलिए मैक्स कोल को गोली मार कर उसकी जान ले लेता है क्योंकि वेसे भी वो उन सभी लोगों को एड्रस नहीं बताने वाला था ऐसा इसलिए क्योंकि कोल को भी पता था कि अगर उन्हें एड्रस पता चल गया तो वे लोग उसे ऐसे ही मरने के लिए छोड़ कर चले जाएंगे अब उन सभी लोगों के पास में कोई कलू नहीं था कि वे सभी लोग कहां पर जाए और क्या करें और उपर से उनके पास अब कार भी नहीं थी सारा को कॉल की पोकेट से एक फोन नमर मिलता है लेकिन उन लोगों के पास में फोन नहीं था तो वे लोग किसी को फोन नहीं कर पाते हैं तब भी वहाँ पर एलेक्स नाम का एक आदमी अपनी कार लेकर आता है सारा एलेक्स को जूट कहती है कि उनकी कार का डियर से टकराने से एक्सडेंट हो गया है जिसमें कोल मारा गया उस एक्सडेंट को देखकर एलेक्स पुलिस को बलाने वाला था लेकिन अगर पुलिस वहाँ पर आती तो पुलिस को पता चल जाता कि वे सब एक किड्नेपर है तो इसलिए मैक्स एलेक्स के उपर गोली चला देता है एलेक्स को बचाने के लिए जोश उसे धक्का देता है लेकिन गोली एलेक्स को लग जाती है एलेक्स किसी तरीके से खुद को समालता है और अपनी कार को लेकर वहाँ से भाग जाता है अब एलेक्स को बचाने के लिए जोश और मैक्स के बीच में आर्गुमेंट होती है जोश के मताबिक वो नहीं चाहता था कि किड्नेपर से वे लोग मर्डर बन जाए कॉल के तो अल्रेडी मौत हो चुकी थी तो अब वो नहीं चाहता था कि महाँ पर और कोई मौत हो बरोसे के लाइक बिल्कुल भी नहीं था और एक छोटी से गलती पर वो उन्हें जान से माज अकता था तो इसलिए वे दोनों मैक्स से कहें मताबिक कार के डिक्के से एश को निकाल कर जंगल के रास्ते आगे बढ़ते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि उन सभी लोगों के मुवमेंट्स को कलाइड बड़ी दूर से देख रहा है वो वहाँ से फोरण अपने घर पर आ जाता है और अपने भाई ब्राइन को उनके नहे शिकार के लिए रेडी होने को कहता है लेकिन तब तक ब्राइन अपने डॉल के साथ में खेलने में बीजी था तो इसलिए वो कहीं पर जाना नहीं चाता था तब कलाइड ब्राइन से प्रॉमिस करता है कि वो उसकी डॉल के तरह उसे एक लड़की दे देगा तब जाकर ब्राइन उनके शिकार के लिए रेडी होता है और कुछ हैंटकस उठा लिता है दूसरी तरफ हम एलेक्स को देखता है जो कि गोली लगने के वज़े से जखमी हो गया था और इसलिए वो ज़्यादा दूर तक कारव ने चला पा रहा था जिससे की उसकी रास्ते में मौत हो जाती है और तभी वहाँ पर विल्बर नामगा एको रादी में आता है विल्बर एलेक्स की डेट बोडी को देखकर वो पहले उसके वलेट से पेसे निकाल कर खुद रख लेता है फिर उसी गेस इस्टेशन में जाकर पुलिस को एलेक्स की मौत की बारे में बताता है दुसरी तरफ सारा, जोश और मैक्स एश को लेकर जंगल के रास्ते आगे बढ़ रहे थे और उनमें से सिर्फ जोश ही ऐसा था जो की एश की केर कर रहा था उन लोगों ने एश के सर पर एक बोरी डालकर रखी हुई थी ताकि वो किन्ने पर के फेस को नहीं देख पाए और इसलिए चलते चलते एश कई बार रास्ते में गिरिवे रहा था और तब जोश उसे संबालता है उपर से एश के पेर में काटे भी चुप गए थे और तब जोश उसके पेरों से काटे निकाल कर उसे अपने सौक्स पैना देता है तो यहाँ पर हम देख पाते हैं कि ब्रैन दूर से उनके उपर नज़र रखे वे था और चुपके से उनका पीछा भी कर रहा था फिर इसके बार में सारा मेक्स को आगे का प्लान पूशती है मेक्स का ये प्लान था कि वे लोग जंगल के रास्ता सड़क तक जाएंगे और वहाँ पर किसी कार को रोक कर ड्राइवर को मारने के बार में उसकी कार को लेकर वे लोग किसी गेस इस्टेशन पर जाएंगे और उस गेस इस्टेशन से वहाँ पर से एश के फादर को कॉल करके एश के बदले उनके पेसे मांगेंगे मैक से सारा को धमकी देता है कि अगर उसके भाई जोश ने अब कोई भी गलती की तो वो उसे भी मार डालेगा सारा भी जोश के तरफ से प्रॉमिस करती है कि जोश कोई भी गलती नहीं खरेगा अब इन सबी के बीच में डिसकेशन हो गया था लेकिन कुछ दूर जाने के बाद में मैक सारा और जोश को मारने के लिए अपनी गर निकाल लेता है कोने और क्या काम करते है तो इसलिए वो सारा की बातों नहीं आता है अब तक यहाँ पर मैक्स उनको गन पॉइंट पर रखे हुए था लेकिन अब प्राइड उन्हें गन पॉइंट पर रखकर उसके मताबिक उनसे काम करने को कहता है मजबूरी में सारा और जोश को कलाइड की बात मानकर एश को में जंगल में चुपाना पड़ता है और फिर दोनों कलाइड की डारेक्शन का फॉलो करके आगे बढ़ता है इधर एश के सर पर भी बोरी बंदिवी थी तो इसलिए वो कुछ नहीं देख पाता है और उसे कुछ समझ नहीं आता है कि वो आकिर कहां पर जाए तब ही उसके सामने ब्राइन आता है जो कि एश के सर पर घुसा मारकर उसे ब्योश करके अपना साथ में घर ले जाता है फिर घर लाने के बाद में ब्राइन एश को थोड़ा अजीब तरीके से टच करता है और रूम से बाहर चला जाता है जिससे के हम जान पाता है कि ब्राइन लड़कियों से अब्सेस्टर था ब्राइन के जाने के बाद में एश को होश आता है और घपराट में वो भागने की कोशिश करती है लेकिन उसका सर बोरी से डखे होने के कारण उसे कुछ दिखाई नहीं देता है और फ्रेजे से टकरा कर भियोश हो जाती है जिसकी अवाज सुनका ब्राइन वहां तक आ जाता है और वो समझ गया था कि एश भागने की कोशिश कर रही है तो वो इसलिए एश को एक चेर से बान देता है दूसरी तरफ कलाइड दोनों को एक पेड के पास में लेकर जाता है जहां पर दो हैंड कफ लटके हुए थे कलाइड के कहने पर दोनों उस हैंड कफ से खुद के हाथों को लॉक कर लेते हैं फिर उसके बार में कलाइड उन्हें उनकी एकसिटेंट हुई कार के पास मिलाता है और जोश को चाकू देता है जिससे कि वो डियर का सर काट सके पहले तो जोश डियर के सर को नहीं काट पा रहा था लेकिन जब क्लाइड उसे मानने की धमकी देता है तब जोश कुछी टाइम में उस डियर के सर को पुरी तरिके से काट डालता है फिर इसके बार में सारा और जोश दोनों मिलकर उस डियर के सिंग को कोल के पेट से भाहा निकलते हैं जोश तो डियर के बागी की बोड़ी पार्ट को मीट के ले काटने वाला था लेकिन कलाइड को डियर के मीट की कोई जरूत नहीं थी जो बात सारा और जोश को काफी अजीब लगती है लेकिन हम तो पहले से जानते हैं कि कलाइड और ब्रैन कैनिबल थे हैं तो इसलिए उन्हें अनिमल के मीट के जरूत नहीं थी फिर इसके बाद में जोश कलाइड के कहने पर डियर का सर उठा कर उसकी डारेक्शन को फोलो करके उनके घर तक आता है फिर इदर हम देखते हैं कि विलबर बुलिस उफिसर मार्क को अलेक्सी कार तक ले कर आता है इलेक्सी बौड़ी को देखने के बाद में वो विलबर को बाق़े के पुलिस आले capacit को वे पर कुछते रुकने को कहता है जिसके पर में मार्क अकेली आसपास के इलाके में चान्मिन करने के लिए जाता है कुछ दूर जाने के बार में उसे कूल की डेट बोडी और डियर के बाकी की बोडी दिखाई देती है और वो ये बात पुलिस कंट्रूल रूम को बताता है सांती पुलिस कंट्रोल डूम से उसे ये पता चलता है कि एश्टे किड्नेपर्स उसे इलाके में घूम रहे हैं और ये सुनकर मार्क जंगल के तरफ उन्हें पकड़ने के लिए जाना लगता है दूसी तरफ हम जोश और सारा को कलाइट के घर में देखते हैं जोश तो डियर के सिंग रखने के लिए ब्रैन के साथ में दूसी दरफ चला जाता है और सारा कलाइट के साथ में घर के अंदर जाती है ब्रैन के कहें मताबिक जोश डियर के सिंग को उनके आउटोस में रख देता है और जोश को वहाँ पर वही हत्यार दिखाई देता है जिससे कि ब्राइन लोगों के टुक्ड़ करता है इससे पहले कि जोश कुछ समझ पाता ब्राइन उसके पास आकर उसे घुसा मारकर उसे भिहोश कर देता है यहाँ पर क्लाइड सारा को एक ड्रिंक पीने के लिए देता है लेकिन सारा उस ड्रिंक को नहीं पीती है चुकि उसा शक था कि उसके ड्रिंक में कोई पैजन हो सकता है इन सबसे बचने के लिए सारा क्लाइड को एक डिल उफर करती है कि अगर वो उन्हें यहां से जान ले दें तो वे लोग एशी के डिनेपिंग का आदा पेसा क्लाइड को दे देंगे लेकिन क्लाइड को पेसो से कोई मतलब नहीं था उसे तो उनका हुमन मेट चाहिए था सारा उस डिंक को नहीं पी रही थी लेकिन उस गन में कोई गोलिया नहीं थी मतलब कि अब तक बिना गोलियों के क्लाइड उन्हें डरा कर अपने घर तक लेकर आया था और साथी गन से डरा कर सारा को वो डिंक भी पिलाई गई थी लेकिन क्लाइड के पास में मैक्स गन थी तो इसलिए सारा Claydic के सामने हार मान लेती है तबी सारा दीरे-दीरे बेंश हो जाती है क्योंकि Claydic ने उसके ड्रेंक में नींद की घोल्यां मिलाई हुई थी फिर इसके बाद Claydic और एश के पास में जाता है और उसके सर से वो बरा हटाता है और यहाँ पर हम पहली बार एश के फेस को देख पाते हैं जिससे हमें पता चलता है कि एश एक ट्रांसजेंडर लड़की है ब्राइन को हमेशा सही कोई लड़की चाहिए थी जो उसके साथ हमेशा रहे तो इसलिए क्लाइड एश को गिफ्ट के तोर पर ब्राइन को देना चाहता था क्लाइड एश से कहता है कि वो ब्राइन के साथ में अच्छा भीव करें उसके दोस्त बने क्यों क्यों मेंटल डिस्टरब है और उसे कोई इंसल्टर ना करें और तब वे लोग उसे कोई बनुक्सा नहीं पोचाएंगे एश बुति ज़्यादा ढर्योई थी तो इसलिए वो इस बात को मांच जाती है फिर इसके बार में क्लाइड ब्राइन को बलाकर एश को आउटोस में बनने को कहता है बृइन भी क्लाइड की बात मानकर एश को आउटोस में ले जाता है और वो वहाँ पर उसके पेरों को चेंट से बांधिता है फिर अब Brayan सारा के कपड इतार कर उसे चेंट से बांधकर बार एक पेड़ से लटका देता है और कलाइड केमरा लेकर आता है सारा के टॉर्चर को रिकार्ड करने के लिए साथियों जोश को गर के अंदर ले जाकर उसे एक चेर से बान देता है ब्रैन ने सारा की बोडी पार्ट के उपर मर्किंग करके उसकी बोडी के पार्ट के नाम भी रख दिये थे मतलब कि वे दोनों उन बोडी पार्ट के तुकड़े करने वाले थे फिर उसे समय सारा को होश आता है लेकिन उसके सर पर बोरी बंदी हुई थी तो इसलिए उसे कुछ दिखाई नहीं देता है कि वो कहाँ पर है और दोनों भाई उसके साथ में क्या करने वाला है सारा उन दोनों कोई गाल्य दे रही थी उसे टोचर करने लगता है जिससे कि सारा दर्थ के मारे चिलाने लगती है और उसके चिलाने की आवाज से एश भी काफी डर जाती है और जल्दी जल्दी अपने हाथों की रस्ट्यों को डियर के सिंग से काटने लगती है और कुछी देर में उसके हाथों की रसे खुल जाती है फिर अब एश एक आरेन रोड से अपने पेरों के चेन को तोड़ लेती है जब तुनों भाई घर के अंदर जोश को टोचर करने गएते हैं तब एश उस आउट ओफ से बहार निकल जाती है अब इदर घर के अंदर ब्राइन और कलाइड जोश को टोचर करने लगते हैं और कलाइड उसका वीडियो भी रिकॉड कर रहा था जोश अपनी बेहन सारो को आवज लगा रहा था लेकिन वो उसका कोई जवाब नहीं दे रही थी फिर इसके बद में कलाइड एक चाकूँ से जोश के प्राविट पार्ट को काटने लगता है और वो एक बर्नर से उसके जखमों को जला देता है ताकि जोश का ब्लड ना निकले जोश जब दरत के मारे छिला रहा था तो एश उसकी आवज सुन लेती है और बाहर उसे सारा भी खून से लटपत लटकी हुई दिखाए देती है तो इसलिए वो वहाँ से भागती नहीं है वो अब जोश को बचाने का सूचती है क्योंकि उन सभी किड़नेपर्स में से जोश ही सिर्फ ऐसा था जोकि उसके केर करता था अब एश घर के अंदर जाती है जहाँ पर उसे एक गन और कुछ गोलिया मिलती है एश कुछ बिलेट को गन के अंदर डालती है और कुछ गोलियों को अपने पोकेट में रख लेती है फिर वो उसी रूम में जाती है जहाँ पर जोश को टॉर्चर किया जा रहा था और वहाँ पर जाकर वो ब्राइन को शूर कर देती है जिससे कि ब्राइन वहे पर बेऊश हो जाता है ब्राइन इतना ज़्यादा स्ट्रोंग आदमी था कि वो एक गोली से नहीं मरता है फिर इसके बाद में एश क्लाइड को गंपैंट पर लेकर जोश के दोनों हाथों को खुलвाती है फिर जोश क्लाइड के हाथों में हेंडकॉफ लगा देता है उसने जो उसका साथ में क्या था उसके लिए जोश क्लाइड को बहुत मारता है अब सभी सारा की बोड़ी के पास में आते हैं जोश सारा को होश मे लाता है जिसके बार में सारा अपने कप्ड़ा पहेंती है फिर एश उन सभी को गन पॉइंट पर लेकर जंगल के तरफ जाना लगती है ताकि वो वहाँ से निकल कर में रोड तक सेफली जा सके लेकिन रास्ते में कलाइड जोश को पकड़ लेता है और वो उसे गरदन तोड़कर उसे जान से मार डालता है डर के मार एश गन भी नहीं चला पाती है तब सारा एश से गन लेकर कलाइड को गोली मार देती है अब इतना सब हो जाने के बन में सारा अभी भी उनके नेपिंग के पेसों के बीचे पड़ी हुई थी वो अब एश को गन पॉइंट पर ले लेती है तब ही वह पर पुलिस ओफिसर मार काता है जो के सारा को शूट करके उसे महीं पर जान समा डालता है मार के शूट करने पर सारा की एक काह के भारा गई थी और एश से मार को को पता चलता है कि एश हुए एक नेफुई लड़की है और एश अब तक हुई सबी चीजों के बारे में मार को को सब कुछ बता देती है मारक एश के बता हुए क्लाइट के गर पर जाना चाता था पर एश वहाँ पर फिर से नहीं जाना चाती थी लेकिन मारक के जोड़ देने पर एश को उसके साथ में जाना पड़ता है वहाँ पर जाने पर एश को ब्रैन की डेट बोड़ी नहीं दिखाय देती है जिससे कि वो बहुत ज़दा डर जाती है चुकि उससे पता था कि ब्रैन का खुला गुमना कितना ज़दा खतरनाक है अब एश के कहे मताबिक मारकों को वहाँ पर ब्रैन की बोडी नहीं दिखती है जिससे कि उसको एश के ओपर ही शक होता है और वो उसे घर के अंदर ले जाकर उसे हेंडकफ से बांद देता है जिसके बाद में मारकों के गुद उस जगए की चांद मिल करने लगता है जहां पर उसे हुमन बोडी के कटवी पार्ट दिखाई देता है लेकिन इससे पहले वो कुछ समझ पाता ब्रैन वहाँ पर आकर अपने हाथों से उसके सिरकों क्रश कर देता है फिर इसके बाद एक हथиार से वो मार के के तुकड़े करने लगता है ये सब Аиш गर के अंदर से ही देख रहे थी तो इसलिये वो जल्दे जल्दी अपने हाथों को कुलने की कोशिश करती है लेकिन उसका हाथ हेंडकफ से नहीं निकल रहा था तब एश जोज का कटा हुआ प्राइविट पार्ट वहीं पर पड़ावा देखती है जिसके खून को वो अपने हाथों पर लगा लेती है और उसके कारण उसका हाथ उस हेंडकफ से निकल जाता है अब जब एश वहाँ से भागने वाली थी तो अचानक से क्लाइड आता है जो कि काफी जखमी था लेकिन वो एश को शूट करता उससे पहले एश उसके सर पर एक चाको को घुसा देती है फिर एश क्लाइड की गन खुद ले लेती है और ब्राइन को वहाँ पर आता हुँ देखकर उसे भी शूट करके वो वहाँ से भाग जाती है लेकिन दो बार गोलिया खाने के बाद भी ब्राइन को कुछ नहीं होता है और वो अभी भी एश का पीछा करने लगता है लेकिन सई समय पर एश मेंडरोह तक भूच जाती है ज़ावर पुलिस की इन terrible की कार के पास में ख़ड़ी हुई थी ओर पुलिस को देखकर ब्राइन भी एश का पीछा छोड़ देता है अब एश पुलिस के पास में जाती है जहाँ पर पुलिस एश को सही सलामत उसके घर पर ले जाती है और ब्राइन बस उसे जाता हुआ देखता रहता है और इसी के साथ में यह मूवी यहें पर एंड हो जाती है तो दोस्तों यह था दे बच्छर जुख मूवी का सेकंड पार्ट यह बहुत सलैशर और टॉचर मूवी है जिसे देखकर एक बार आपको भी खिरा जाएगी इस मूवी में हमने देखा कि किसे कुछ किड्नेपर एश नाम के एक लड़की को पकड़ कर उसके पिता से पेसे मांगना वाले थे लेकिन उन्हें यह नहीं पता था कि उनके साथ में एक ट्रेजडी हो जाएगी वो जिस जंगल के पास में से निकल रहे थे मुआपट दो भाई ऐसे रहते थे जो के कैनिबर्स थे उन किड्नेपरस के बीच में आपस में भी लड़ाया हो रही थी और इसे का फाइदा उठा कर ब्राइन और क्लाइड ने उनका पकड़ लिया दोनों भाई उनको मार कर उनका मीट खाना चाहते थे लेकिन मुवी के आखिर में सिर्फ किड्नेपर पूई एशी बची और बाकी सबी लोग मारे गए ब्राइन दोला मेंटल इस्टर भी था और वो इतना ज़्यादा स्ट्रोंग था कि गोली लगने के बार में उसे कुछ नहीं होता है लेकिन मुवी के एड़ में हमने देखा कि एश पुलिस के पास में से सलामत आ जाती है और ब्राइन बस उसे जाता हो देखता रहता है तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आयोगा वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक कामेंट और शेयर जरू करना और अगर आपको इस मुवी को देखना है तो मेरे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर लेना मैं वहाँ पर इस मुवी को डाल दूँगा तो अब मैं आपसे मिलूँगा एक और इंटरस्टिंग और शेयर मुवी के साथ में